ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 10 अगस्त 2023 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे जब तुम बाब की गोद में आते हो तो ये दुनिया ही खत्म हो जाती है तुम्हारा अगला जन्म नई दुनिया में होता है इसलिए कहावत है आप मुए मर गई दुनिया प्रश्ण है किस एक रस्म के आधार पर बाब के अवतरण को सिद्ध कर सकते हो उत्तर है भारत में हर वर्स पित्र खिलाने की रस्म चली आई है किसी ब्रामन में आत्मा को बुलाते हैं फिर उनसे बातें करते हैं उसकी आस पूछते हैं अब सरीर तो आता नहीं आत्मा ही आती है ये भी ड्रामा में नूद है जैसे आत्मा प्रवेश कर सकती है वैसे ही परमात्मा का भी अवतरण होता है ये तुम बच्चे सिद्ध कर स गीत है मरना तेरी गली में ओम शान्ती ये भी गायन है इस समय का जो फिर भक्ती मार्ग में चला आता है इस समय जबकि तुम बाप के पास जीते जी मरते हो तो बरोबर सारी दुनिया ही खत्म हो जाती है अग्यान काल में मनुष्य मरते हैं तो इस ही दुनिया में जन्म लेते हैं दुनिया कायम है कहावत है आप मुए मर गई दुनिया परन्तु उनके मरने से दुनिया का विनास तो नहीं हो जाता इस ही दुनिया में फिर जन्म लेना पड़ता है तुम मरेंगे तो ये दुनिया भी खत्म हो जाएगी। तुम जानते हो, हम फिर नई दुनिया में आएंगे। ये सिर्फ तुम ब्राम्मण ही जानते हो। इश्वर का बच्चा होने से हमको सतियुक का बर्थ राइट मिलता है। पिछाडी में उठाते समय कहते हैं राम नाम सत्य है ये भगवान को ही कहते हैं राम नाम सत्य है अर्थात परम पिता परमात्मा जो सत्य है उसका ही नाम लेना चाहिए माला भी राम राम कहब सिमरते हैं ये राम नाम की धुनी ऐसी लगाते हैं जैसे कोई साज बजता है तुम बच्चों को बाप समझाते हैं कि कोई भी आवाज नहीं करना है सिर्फ बुद्धी से याद करना है तुम जानते हो जीते जी इश्वर की गोद में आने से फिर ये दुख रूपी दुनिया खत्म हो जाती है बाबा हम आपके गले का हार बन जाएंगे गाया भी जाता है रूद्र माला राम माला नहीं कहा जाता है तुम रूद्र माला में पिरोने के लिए इस रूद्र ज्यान यग्य में बैठे हो कल्प पहले मुआफिक दूसरा कोई सतसंग नहीं जहां ऐसे समझते हो कि हम इश्वर बाब के गले में पिरोएंगे बाब से तो जरूर वर्षा मिलेगा बाब कौन कहता है आत्मा आत्मा में ही बुद्धी है न बुद्धी समझती है फिर कहती है पहले संकल पाता है फिर करमेंद्रियों से कहा जाता है बरोबर हम बाबा के बने हैं बाबा के ही होकर रहेंगे इस अंतिम जन्म में गौड फादर कहते हैं न फिर पूछो तुम्हारे में God Father की knowledge है तो कहेंगे God तो सर्व्यापी है बोलो तुम्हारी आत्मा कहती है परम पिता तो पिता सर्व्यापी कैसे होगा बच्चे में बाप आ गया क्या बाप को सर्व्यापी कहना बिलकुल रौंग है ये बातें बहुत अच्छी रीती समझ कर फिर समझाना है रूद्र ज्यान यग्य तो मश्हूर है रूद्र है निराकार स्रीक्रश्न तो साकार है आखरीन भगवान किसको कहा जाए स्रीक्रश्न को तो नहीं कह सकते मनुष्य तो बहुत भोले होते हैं कह देते हैं God is Omnipresent, बाप तो अपने घर में ही रहता है और कहां रहेगा, अब बाप इस बेहद के घर में आया हुआ है, यहाँ विराजमान है, कहते हैं कि मैंने इसमें प्रविश किया है, जैसे ब्राममडों में पित्रों को बुलाते हैं, समझो, कोई अपने आपके पित्र को खिलाते हैं, तो आत्मा कहेगी कि मैं इनमें आया हूँ, मैंने इसमें प्रविश किया हुआ है, कुछ पूछना हो तो पूछो, आगे पित्रों को बुलाने का बहुत रिवाज था, पित्र तो आत्मा है न, पित्र को यानि आत्मा को खिलाया जाता है, कहेंगे आज हमारे दादे का पित्र है, आज फलाने का पित्र है, तो आत्मा को बुलाया जाता है, खिलाया जाता है, समझो किसका इस्त्री से प्यार है सरीर छोड़ दिया तो उसकी आत्मा को बुलाते हैं कहते हैं हमने हीरे की फुल्ली बहनाने का वायदा किया था तो ब्रामर को बुलाकर उनको हीरे की फुल्ली पहनाते हैं बुलाया तो आत्मा को सरीर थोड़े ही आएगा ये रस्म भारत में ही है जैसे तुम सूच्म वतन में आ जाते हो जैसे तुम सूच्म वतन में जाते हो कोई मर गया उनका भोग लगाते हो तो सूच्म वतन में वे आत्मा आती है ये है बिलकुल नई बात है जब तक कोई अच्छी रीती समझ न साए तब तक मनुश्यों को संशय पढ़ता है कि ये क्या करते हैं ब्रामनों की रस्म रिवाज देखो कैसी है सभी मंदिरों आदी में भोग लगाते हैं पित्र को भोग लगाते हैं गुरु नानक की आत्मा को भोग लगाया अब वय कहां है ये समझ नहीं सकते तुम तो जानते हो जिनोंने धर्म स्थापन किया हुआ है वे सब यहां हैं जैसे बाबा कहते हैं मैं तो ब्रामन धर्म स्थापन करता हूँ ये तो पतित पावन है पावन आत्मा ही आकर धर्म स्थापन करती है परन्तु सतो प्रधान आत्मा को फिर सतो रजो तमों में आना ही है इस समय सभी आत्माय कब्र दाखिल है बाबा तो है ही पतित पावन वै कभी कब्र दाखिल नहीं होते मनुष्य को पतित पावन नहीं कहेंगे पतित पावन माना सारी दुनिया का पतित पावन पतित दुनिया को पावन बनाने वाला एक बात के सिवाय कोई हो नहीं सकता वे तो आते हैं अपने अपने धर्म स्थापन करने क्रिस्चन धर्म का सारा सिजरा वहां है पहले क्राइस्ट आया फिर उनके पिछाडी सब आते रहेंगे व्रद्धी को पाते रहेंगे वे कोई पतित को पावन नहीं बनाते नंबर वार उन्हों की संख्या आती है पतित पावन तो इस समय चाहिए जबकि सभी कब्र दाखिल हो जाते हैं सबको पावन बनाने वाला एक वही है यह तुम समझते हो बरोबर इस समय सारी दुनिया जड़ड़ी भूत है बनेन ट्री का मिसाल देते हैं बहुत बड़ा जाड़ है उसका फाउंडेशन सड़ा हुआ है बाकी टाल टालियां सारी खड़ी है यह भी जाड़ है देवी देवता धर्म का जो फाउंडेशन है उनकी जड़ एकदम कट गई है बाकी सब हैं बीज हो तो फिर से इस्थापन करें न बाप कहते हैं मैं फिर से आकर इस्थापना कराता हूं ब्रह्मा द्वारा इस्थापना संकर द्वारा विनाश बरोबर अनेक धर्मों का विनाश हुआ था महा भारत लड़ाई के समय जो राजयोग सीखे उनकी फिर राजधानी इस्थापन हो गई तुम जानते हो अभी हम बाप के पास जाएंगे फिर नई दुनिया में आएंगे फिर जाड व्रद्धी को पाता जाएगा देवी देवता धर्म जो था वह प्राय लोप हो गया है बाप कहते हैं मैं फिर से आकर आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करता हूँ भारत जो उंचे ते उंच था उनको अब ग्रहन लगा हुआ है काम चिता पर बैठने से इस समय तुम्हारी आत्मा काली हो गई है अब फिर तुम ग्यान चिता पर बैठ गोरे बनते हो तुम जो स्याम बन गए है तुम जो स्याम बन गए थे श्याम को सुन्दर गोरा बनाने वाला है परमपिता परमात्मा उनकी स्रीमत मिलती है परमपिता परमात्मा की आत्मा एवर प्योर गोरी है आत्मा में ही खाद पड़ती है सोने का मिसाल अभी तुम जानते हो इस पुरानी दुनिया का विनास होना है सभी का मौत है फिर तुमको कहने वाला कोई नहीं रहेगा कि राम राम कहो अब देखो नहरू मरा तो उनकी राख को सब जगा गिराया समझा अच्छी खाद मिलेगी जाड में कीडा आधी पड़ जाता है तो उसमें राख डालते हैं अभी इस सारी प्रत्वी को कितनी राख मिलेगी बड़े बड़े सन्यासी महात्मा है मरते हैं तो उन्हों की राख ऐसे नहीं डालते हैं सबसे उत्तम है सन्यासी, अभी तो कितने मरेंगे, कितनी खाद मिलेगी, तो क्यों नहीं सरश्टी फस्ट क्लास अनाज आधी देगी, सतियुग में सब हरे भरे सब्ज होते हैं, इस सरश्टी को नया बनाने में टाइम लगता है, तुम सूच्म वतन में जाते हो, कितने बड़े फल तुमको दिखाते हैं, शूबी रस पिलाते हैं, तुम विचार करो कितनी खाद मिलेगी, सोबी खास भारत को, वहां कितनी अच्छी अच्छी चीजे निकलेगी, नई दुनिया के लिए, खाद पढ़कर सारी दुनिया नई हो जाएगी, सूच्म वतन में बड़े फल तुमको पिलाते हैं, बगीचे आदी का साक्छातकार कराते हैं, बच्चों ने साक्छातकार किया है, शूबी रस पिकर आते हैं, प्रिंस प्रिंसेस बगीचे से फल ले आते थे, अब सूच्म वतन में तो बगीचा हो न सके, जरूर बैकुंट में गए होंगे एक-एक को साक्छातकार नहीं कराएंगे, जो निमित बनते हैं उनको साक्छातकार कराते हैं, हो सकता है अगर तुम याद में रहेंगे, बाबा के बच्चे बनकर रहेंगे, तो पिछाडी में तुमको भी साक्छातकार होगा, ये तो पहले गउशाला बननी थी, भटी में पकना था तो बहुत आ गए बच्चों को समझाया है सिर्फ कोई को लिटरेचर देने से समझ नहीं सकेंगे समझाने वाला टीचर जरूर चाहिए टीचर सेकंड में समझायेगा ये तुम्हारा बाबा है ये दादा है ये बेहद का बाप स्वर्ग का रचैता है सिर्फ कोई को लिटरेचर दिया तो देखकर फेक देंगे कुछ भी समझेंगे नहीं इतना जरूर समझाना है कि बाप आया है ये धिंडोरा पिटवाना तुम्हारा फर्ज है बरोबर यादव कौरव महा भारी लड़ाई भी सामने खड़ी है जरूर राजयोग सिखलाने वाला भी होगा जरूर सुर्ग की स्थापना भी होगी एक धर्म की स्थापना अनेक धर्मों का विनास होगा तुम जानते हो हम नर से नारायन नारी से लक्षमी बनते हैं यह है हमारी M-Object मनुष्ष से देवता किये करतना लागी वार देवता सिर्फ सूर्यवन्सी को कहा जाता है चंद्रवन्सी को छत्रिय कहा जाता है पहले तो देवता बनना चाहिए न नापास होने से छत्रिय हो जाते हैं तो बाप कहते हैं मीठे मीठे सिकी लदे बच्चे कितने धेर सिकी लदे बच्चे हैं देखो किसका बच्चा गुम हो जाता है छैसे आठ मास के बाद आकर मिलता है तो कितना प्यार से आकर मिलेगा बाप को कितनी खुशी होगी ये बाप भी कहते हैं लाडले सिकी लदे बच्चे तुम पाँच हजार वर्स के बाद आकर मिले हो लाडले बच्चे तुम बिछुड गए थे अब फिर आकर मिले हो बेहद का वर्सा लेने लिए डीटी वर्ड सावरंटी इज यूर गौड फादरली बर्थ राइट कहते हैं तुम बच्चों के लिए कितनी बड़ी सौगात लाई है परन्तु इतना लायक बनना है स्रीमत पर चलना है मम्मा बाबा कहकर फिर अगर भूल जाए या फार्कती दे दी तो गले का हार नहीं बनेंगे बच्चों को कितना प्यार किया जाता है बाब बच्चों को सिर पर रखते हैं बेहद के बाब को कितने बच्चे हैं बाबा कितना उंच माते पर चड़ाते हैं पाव में जो गिरे हुए हैं उन्हों को माते पर चड़ाते हैं तो कितना खुशी में रहना चाहिए और स्रीमत पर चलना चाहिए एक की स्रीमत पर चलना है अपनी मन मत पर चला तो यह मरा स्रीमत पर चलेंगे तो स्रेष्ट ते स्रेष्ट मनुष्ट अर्थाद देवता बनेंगे बाबा पूछते हैं न कि कितने नंबर में पास होंगे बाब भी कहते हैं सूरेवंसी बनो तो मम्मा बाबा को फालो करना पड़े आप समान स्वदर्सन चक्रधारी बनाना है सिव बाबा के आगे ले आते हैं तो बाबा पूछते हैं कितने को आप समान बनाया है कितने मजे की बाते हैं तुम ही समझ सकते हो ना नया कोई बिल्कुल नहीं समझ सकेगा कि ये कोई मनुष्य से देवता बनने की कॉलेज है कोई को तो साथ रोज में बहुत अच्छा रंग चड़ जाता है कोई को बिल्कुल नहीं चड़ता बहुत महनत करनी पड़ती है पहली पहली बात बच्चों को समझाई कि पहले सब को बोलो कि बेहद के बाप को जानते हो कहते हैं हाँ वह मेरे में भी है सर्वयापी है फिर तो पूछने की दरकार ही नहीं है जब बाप कहते हो तो बाप तो बाप तुम्हारे में वह मेरे में कैसे हो सकता है बाप से तो वर्सा लिया जाता है तो पहले पहले अल्फ पर समझाओ बाबा कहते हैं मेरे सिकी लदे बच्चे ऐसे कोई सादू सन्यासी कहना सके तुम जानते हो बरोबर हम सिव बाबा के सिकी लदे बच्चे हैं पांच हजार वर्स के बाद फिर आकर मिले हैं स्वर्ग का वर्सा लेने लिए जानते हो हम ही स्वर्ग के मालिक थे फिर हम ही बनते हैं स्वर्ग में जाना जरूर है फिर पुरुशार्ट अनुसार उंचपद पाना है अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मरनिंग रूखानी बाप की रूखानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्य सार पहला है मात पिता को फालो कर आप समान बनाने की सेवा करनी है स्वदर्सन चक्रधारी बनना और बनाना है दूसरा है बाप के गले का हार बनने के लिए बुद्धी से बाप को याद करना है आवाज नहीं करनी है याद की धुन में रहना है वरदान है दे अभिमान के त्याग द्वारा सदा स्वमान में इस्थित रहने वाले सम्मान धारी भव दे अभिमान के त्याग द्वारा सदा स्वमान में इस्थित रहने वाले सम्मान धारी भव जो बच्चे इस एक जन में दे अविमान का त्याग कर स्वमान में इस्तित रहते हैं उन्हें इस त्याग के रिटन में भागय विधाता बाप द्वारा सारे कल्प के लिए सम्मान धारी बनने का भागय प्राप्त हो जाता है आधा कल्प प्रजा द्वारा सम्मान प्राप्त होता है आधा कल्प भक्तों द्वारा सम्मान प्राप्त करते हो और इस समय संगम पर तो स्वयम भगवान अपने स्वमान धारी बच्चों को सम्मान देते है स्वमान और सम्मान दोनों का आपस में बहुत गहरा सम्मंद है स्लोगन है हर कदम में बाप की ब्रामण परिवार की दुआएं लेते रहो तो सदा आगे बढ़ते रहेंगे अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती